तो जहें दोस्तो मिरना में अतुल और स्वागत है अपका अपनी यूटुब चनल अतुल टक बजार में दोस्तो रियल्मी यूआ की कुछ जलग हमें रियल्मी एक्सटू के लाउंच इवेंट पर देखने को मिली थी इस टाइप के आईकोन आज मादोसर ने बता है कि जो रियल्मी यूआई आने वाला है क्लोस टू स्टॉक अंडरॉइट होने वाला है आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है तो इस वाली इमेज में दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर देख सकते हैं जो रियल्मी एक्स टू प्रो में जो पर देखने को मिल जाता है जबकि ColorOS 6 में थोड़ा सा हटके था तो यहाँ पर एजिली हो जाएगा जब यहाँ पर वर्टिकल आपको स्मार्ट असिस्टेंट देखने को मिल जाएगा यहाँ पर दूस्तों जब ओपो का ColorOS 7 आया तो तो रियल्मी का ColorOS 7 थोड़ा हटके था आपको जब यहाँ एकोंस ते हां नीची के तरफ देखो के तो आइकोंस तो यहां पर जो हैब आपको इस के फरक देखने को मिल जाता है जो left side वाला mobile है वो realme का mobile है और realme का custom UI जो आने वाला है colorless change हो के वो कुछ इस type का आपको देखने को मिल जाएगा बात करें setting के तो आपको setting कुछ इस type की देखने को मिल जाएगी आप देख सकते हैं यहाँ पे जो left side वाला device है वो realme x2 pro है और right side वाला image है वो यहाँ पे OPPO Reno2 की है अब जो new वाला notification panel होने वाला है वो कुछ इस type का होने वाला है आप देख सकते हो realme का इस में दोस्तों यहाँ पे जो circle है उसमें पहले एक green color था अब यहाँ पे blue कर दिया गया है क्योंकि यहाँ पे stock android अगर अपने यूज किया होगा तो blue color भी यहाँ पे sets लिए हो रहता है तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि notification panel है उसके icon जो है वो circle ही है क्योंकि हमने mostly बोला तो circle ही icon अच्छे लगते हैं और OPPO की icon आप देख सकते हो कि अलग टाइप से दिखते हैं तो यहाँ पे mostly जो notification panel है उसमें sets है वो यहाँ पे blue होने वाले है बात करें setting section के तो यहाँ पे setting section आपको कुछ इस type की देखने को मिलने वाली है blue color मुस्टी यहाँ पे available रहने वाला है कि Realme ने promise किया था कि जो हम नया वाला UI लाएंगे Realme का वो close to stock android हैगा stock android के यहाँ पे सारी कि सारी आपको जलक देखने को मिल जाएगी यहाँ पे battery percentage वाला option भी आपको कुछ इस type का देखने को मिलेगा basically यहाँ पे green color को हटा के यहाँ पे blue color कर दिया गया है क्योंकि आपको यहाँ पे close to stock android का देखने को मिल जाए look और यहाँ पे मैं बोलू तो यहाँ पे 70-80% आपको stock android का experience होने वाला है अब बात करते कुछ extra features से बारे में तो यह मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ क्योंकि जो realme UI का custom UI realme का उसमें आपको panoramic light effect देखने को मिल जाएगा क्योंकि यहाँ पे नोटिफिकेशन या फिर incoming आपके mobile में आएगी तो चारो तरफ से जो edge है वहाँ पे आपको light effect एक खलका सा देखने को मिल जाएगा क्योंकि काफी अच्छा और attractive लगता है क्योंकि यहाँ पे आपको ओपो को जो coloris 7 है उसमें आपके देखने को नहीं मिलेगा और साथे साथ दोस्तों realme के तरफ से जो realme UI आने वाला है उसमें अगर आप double tap करोगे तो जो screen है वो off हो जाएगी यह features जो है ओपो के coloris 7 में से mobile में देखने को मिल जाएगा जनुरी टूटी टूटी से आपको देखने को मिल जाएगा और यहां पर बहुत से mobile में इसके बीटर डेस्टिंग भी चाल वे तो जब भी कोई update आएगा तो मैं आपको जरू से जरू inform करूंगा तो इस वीडियो में इतना ही यह वीडियो आपको पिसंद रहा होगा तो प्लिस समेंचे ने से लाइक से रहे सब्स्राइब करते रहेगा तब तक लिजाएएं दूस्तो बोलते रहें वबंदे मातरम